हलो गाइज वेलकम बैक टो आर चैनल फिर से स्वागत हैं एडवर्प्स की सीरीज में एडवर्प्स पार्ट सेवन विद मेनिंग एग्जैम्पल्स स्टार्ट करने उससे पहले इदी पुराने वीडियो लेक्चर से आपने नहीं देखें तो पूरी सीरीज देखें आप और टेकनिक्स यह हैं कि हम इन एडवर्प्स के मीनिंग समझाते हैं हिंदी एंग्लिश दोनों में और उनके उपर एक लिए अग्जैम्पल देते हैं ताकि एक्जैम्पल के आधार पर आप एडवर्प्स को प्रैक्टिकल रूप से समझ पाएं सेम तरीके से आज भी हम को चल रहे हैं यदि कोई नया है तो प्लीज सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें and प्रेस बेल आइकन and जो लोग जुड़े हुए हैं उनको सबको प्रॉसेस पता हैं कि आपको मेरे साथ जो सेंटेंसे में बोल रहा हूं उनके साथ आपको रिप मेनिंग होता है अवबो धक्ता से अवबो धक्ता से means in a way that shows the ability to notice and understand things that many people do not do example से समझिये she has spoken perceptively on many subjects means उसने उस वह बोल चुकी हैं अवबो धक्ता से कई सारे विशयों पर अब आप इसके उपर दूसरा sentence बना के comment box में रखें ताकि perceptibly से आप friendly हो सकें यह आपके practice में आ सकें and here is the second adverb passively passively means in a way that shows that you are thinking in a quiet way often with a serious expression on your face means उदासी से या चिंता से कोई चीज़ सोचते हैं करते हैं इसके लिए adverb यूज़ करते हैं passively example से समझिये she shook his sorry he shook his head passively means उसने अपना सिर हिलाया उदासी से या चिंता से यह चोटा से example था मैं expect कर रहा हूँ आपकी तरफ से एक नहीं बहुत सारे examples guys make, speak, practice then write into comment box now third adverb insanely, insane आप सबने सुनावा उसी से बना insanely in a foolish, wild or uncontrolled manner means विक्षिप्तता पुर्वक या पागलपन से कोई काम करते हैं उसके लिए उसकाते हैं adverb insanely जैसे example है she is insanely jealous of her girls मैं सा कहते हैं होता है कि वह बहुत ही पागलपन से उससे इर्शा रखती हैं या उसके प्रती इर्शा लू है अब insanely के उपर आप में से यदी पहले आप habitual हो तो आप इसके पर महनत न करें बट मैं सा मानता हूं कि जो adverbs में दे रहा हूं उन में से अधिकतर adverbs पर आप शायद friendly नहीं होंगे उसमें से अधिकतर के उपर आपने पहले कभी sentences भी नहीं बनाय होंगे so what are you waiting for guys make your sentences and write into comment box and improve your vocabulary as well as English communication here is again very beautiful adverb fourth number reverentially reverentially word reverend से बना आप सब जानते हूं जसका meaning शायद श्रद्धा को बोलते हैं reverence reverend, reverential और उससे adverb बना reverentially means in a way that shows a lot of respect and administration श्रद्धा भाव से example से समझिए she lowered her voice reverentially means उसने अपनी आवाज को कम किया नीचे किया श्रद्धा भाव से guys बनाते रहें और एक last में इसके बाद जो adverb हैं उसके बाद मैं आपको एक real time case बताऊंगा उसको आप सुने अभी इसके पर sentence बनाके comment box में रखें fifth adverb is intuitively intuitively means without conscious reasoning means अंतर ध्यान से example से समझे intuitively he knew that she was lying means अंतर ध्यान से वो जानता था या उसे पता था कि वो जूट बोल रही थी तो इसको sentence को repeat करें intuitively इसको दो पार्ट में डिवाइड करके बोलिये intuitively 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 he knew that she was lying guys यह five adverbs थे meaning and examples के साथ I hope आपको अच्छा लगा होगा अब मैं आपके साथ एक case study शेर कर रहा हूँ हमारे टाइटेनियम में कई सारे स्टूडेंस जिन्होंने एमे कर रहा इंग्लीश में या they are quite highly educated उन्होंने जॉइन किया और ऐसे लोग भी थे जिन्होंने middle level like जैसे graduation चल रहा है or school उन्होंने जॉइन किया दोनों की learning में हमने एक बहुत बड़ा huge difference पाया कि जो लोग ज्यादा पड़े लिखे होते हैं उनको ये वहम होता है कि ये मुझे आता है ये सोच रखते हुए वो जो आता है उसको वो कभी apply नहीं करते हैं और वो हमेशा complain करते रहे थे कि मैं English नहीं सीख पाया और दूसरे वो लोग जो initial stage पर होते हैं जिनके दिमाग में सा कोई वहम नहीं होता है कि मुझे कुछ आता है या आता भी है तो वो ये सोचते हैं कि नहीं यार मुझे बोलना नहीं आता है तो ऐसे लोग जो कम educated थे उनका ratio जादा था क्योंकि वो रोज अभ्यास करते थे हमारे सारे instructions को follow करते थे and they became fluent in English ये छोटी सी case study मैं इसलिए बता रहा हूं कि इन lectures को देखकर भी बहुत कम लोग means मैं कहूं कि 100 में से 10% लोग इनके उपर सच में action में आते हैं वो sentence बना के comment box में रखते हैं means we feel that they are really, they are truly working hard and वो 10% लोग ही in fact result दे पाते हैं वो खुद appreciate करते हैं yes they are enjoying, they are improving तो इस case study से आप learn करें please कि आपको कितना ही आता है, आपने कितना ही पड़ा हुआ है but if you have not implemented into the sentence and उसको speaking में यदि नहीं ला पाये है तो वो आपके किसी काम कर नहीं वो knowledge सिर्फ knowledge बन करे जाएगा जो कि study होता है skills यदि आपको चाहिए communication skills यदि speaking skills तो for that you need to speak guys because everyone knows that speaking comes by speaking so guys speak these all sentences, make your own examples and I hope you liked our videos and if you really like then please please share these videos with your friends and hit the like button, if you don't like also dislike it but at least do something, okay enough, see you in the next lecture with the new content, with the new adverbs, with the new examples till then keep watching, stay tuned, thank you and take care